आए थोड़ा सा ये जो फ्रॉडुलेंट रिपोर्टिंग की बात है इसको भी ज़रा देखते हैं। ये तो एक बहुत बड़ा टॉपिक है, लेकिन मैंने थोड़ा सा ब्रीफ करने के लिए आप लोगों के लिए रखा है ताकि आपको पता चले कि लोग रिपोर्टें बनाने में भी क्या कुछ कर देते हैं। हालांकि होना नहीं चाहिए, लेकिन ये है, और यही वजह है कि बहुत सारी कंपनियां जो हैं वो फेल हो रही हैं, क्योंकि रिपोर्ट जो है इसमें बहुत कुछ गड़बड़ चल रही होती है। Fraudulent financial reporting usually occurs because of condition in the internal and external environment. यानी कुछ तो मजबूरियां हैं जिसकी वजह से ये रिपोर्ट जो है ना गलत बनाई जा रही। In influences in the internal environment relates to the poor system of internal control. यानी अगर आपका इंटरनल कंट्रोल ठीक नहीं है तो ऑब्वियसली लोग उसमें लीवे लेते हैं और फ्रॉड्स करते हैं और फिर आपको उसको छुपाना पड़ता है। Management's failure to set a ethical standard. अगर मैनेजमेंट ने कोई एथिकल स्टैंडर्ड फिक्स नहीं किए हुए तो भी प्रॉब्लम आती है और लोग उसमें से मिस यूज़ करते हैं। और perhaps a company's poor liquidity और प्रॉफिटेबिलिटी सिचुएशन, बाज़ औक़ात ये भी होता है। लेकिन मैं आपको इसमें एक चीज़ एक्सप्लेन कर दूँ, आप अगर बैंक से लोन लेते हैं ना तो बैंक की एक रिक्वायरमेंट होती है कि आपकी करंट रेशियो जो है ना वो टू इज़ टू वन होनी चाहिए, नहीं डबल होने चाहिए करंट एसेट्स आपकी करंट लाइबिलिटीज। अब ईयर एंड पर नज़र आ रहा है कि ये नहीं बन रही रेशो, तो हम क्या करते हैं कि किसी ना किसी तरीके से फिगरों को ऊपर नीचे करके रेशो को टू इज़ टू वन करना ही पड़ता, बनानी पड़ती, नंबर वन। एक और बताता हूँ कि देखिए जो लोन दिया जा रहा होता है ना उसमें भी ये है कि आप मैक्सिमम मैक्सिमम सिक्सटी परसेंट लोन ले सकते हैं of the total funds invested, maximum, यानी फोर्टी परसेंट जो है वो तो ओनर्स का ही होना चाहिए, शेयर होल्डर्स का ही होना चाहिए, और बाकी जो है सिक्सटी परसेंट तक आप ले सकते हैं। आपने एनुअल रिपोर्ट बनाई और पता चला जी कि आपके जो डेट्स की फिगर्स है वो सत्तर अस्सी परसेंट पर जा रही है, तो अगेन यू स्टार्ट वर्किंग के भी कैसे हम अपने इस को सिक्सटी परसेंट पर लेकर आएँ। तो this is the problem actually कि कैसे लोग जो हैं इन रिपोर्ट्स को फ्रॉडुलेंटली बनाते हैं। मैंने इंटरनल बताया, एक्सटर्नल भी देखें। May relates to the industry conditions. बाज़ औक़ात ये होता है कि इंडस्ट्री में एक स्लम्प जा रहा होता है और आपके पास प्रेशर है कि जी आपने ये दिखाना है, तो अकाउंटेंट को जब ये कहा जाता है ना ये दिखाना है, which is very very wrong. इसलिए कि अकाउंटेंट को वो दिखाना चाहिए जो एक्चुअल है, बनाना नहीं है, जो बना हुआ है वो दिखाएं, ये है रिजल्ट्स आपके ये हैं।
और लीगल एंड रेगुलेटरी कंसिडरेशंस। अब बाज़ औक़ात ये भी होता है कि लीगली हमें कोई चीज़ें देनी ही पड़ती हैं जी कि इससे कम नहीं दिखाएं, ये ना दिखाएं, ये वो, ये तो उसमें भी आके लोग फिर ना फिगरों को ऊपर नीचे करते हैं और which is again wrong. General incentives for fraudulent financial reporting are the desire to obtain a higher stock price. कुछ लोग अपने शेयर की प्राइस को बेहतर करने के लिए भी फिगरों को ज़्यादा ऊपर नीचे करते हैं ताकि पता चले कि जो हमारे शेयर की प्राइस जो है वो बढ़ जाए। लेकिन शेयर की प्राइस कम होने से आप कहेंगे कंपनी को क्या फ़र्क पड़ता है, तो शेयर तो शेयर होल्डर्स के पास है। अगर कंपनी के शेयर की प्राइस कम हो रही है तो शेयर होल्डर सफ़र करेगा ना, कंपनी तो सफ़र नहीं करेगी। लेकिन शेयर होल्डर ओनर है कंपनी के, तो वो सफ़र करेंगे तो इट मीन्स तो लॉस तो हो रहा है ना। तो हम क्या करते हैं, दूसरा ये भी है कि अगर आपके शेयर की प्राइस नीचे जा रही है तो मार्केट में आपकी जो इसको हम कहते हैं कंपनी की वैल्यू वो कम हो जाती है, क्योंकि देखिए ना नंबर ऑफ शेयर को मल्टीप्लाई कर दें शेयर की प्राइस से तो आपकी शेयर की कंपनी की वैल्यू निकल आएगी। तो ये इस तरह से भी देखते हैं कि जी आप कैसे इंटरनली। उसके बाद है general incentives fraudulent report are desire to obtain the higher stock price and to avoid default on a loan agreement. Loan agreement में अगर डिफ़ॉल्ट होता है तो बैंक आ जाते हैं और आपको लिक्विडेशन में ले जाते हैं। ये एक बहुत सीरियस इश्यू है। मैं आपको बताता हूँ, इसमें एक एग्जांपल मैं आपको देना चाह रहा हूँ। लोन जब दिया जाता है, फॉर एग्जांपल किसी सिक्योरिटी के अगेंस्ट दिया जाता है ना, तो आप सिक्योरिटी की जो वैल्यू है वो इस लोन से ज़्यादा होनी चाहिए, क्योंकि वो एक मार्जिन रखते हैं अराउंड ट्वेंटी परसेंट। मसलन आपने कॉटन का स्टॉक रखा हुआ है और वो प्लेज कराया हुआ है, फ़र्ज़ करें सौ रुपये की कॉटन है, तो आपको लोन जो है सौ का नहीं मिलेगा, एटी तक का तो मिल जाएगा। लेकिन अगर आपने इसको ऊपर नीचे करके अपना दिखाना कि जी हमारा लोन इतना है और स्टॉक इतना है, स्टॉक को बढ़ाना करना, दिस इज़ रॉन्ग. स्टॉक कम है, लोन ज़्यादा है, अब गलत हो गया काम। तो आप क्या करते हैं कि आप कोशिश करते हैं कि स्टॉक को किस तरीके, क्योंकि स्टॉक ऐसी आइटम है अकाउंटिंग में कि उसको आप ऊपर नीचे आसानी से कर सकते हैं। मतलब देखें ना, गिनने में गलती कर लें, क्या नहीं जी इतने इतने पड़े हुए हैं, उसकी वैल्यू बढ़ा लें, मेथड में चेंज करके वैल्यू बढ़ा लें। लेकिन इसका रिजल्ट ये होता है, याद रखें, स्टॉक में अगर कोई गड़बड़ करता है तो ये इनिशियली तो आपको फ़ायदा हो जाएगा। मसलन क्लोजिंग स्टॉक को अगर बढ़ाते हैं तो आपकी कॉस्ट कम हो जाती है, प्रॉफिट बढ़ जाता है। लेकिन यही क्लोजिंग स्टॉक आपका अगले साल का ओपनिंग स्टॉक बनेगा, तो जब वो ओपनिंग स्टॉक बनेगा तो वो कॉस्ट का हिस्सा बन जाएगा। तो इसका मतलब ये कि आप इस साल को प्रॉफिट करने के लिए अगले साल के प्रॉफिट को अंडरलाइन कर रहे हैं, तो दिस इज़ रॉन्ग. तो दीज आर द वेरियस, मैंने आपको एग्जांपल्स दे दी हैं कि कैसे लोग जो है ये क्रिएट करते हैं फ्रॉडुलेंट रेशियोज फिगरें।
और आगे देखें, कुछ मैनेजर्स की कंपनसेशन की बात होती है कि हमें बोनस मिलना चाहिए। मैं आपको सच बताता हूँ कि towards the end of the day अगर आपने बोनस रिलेट कर दिया है मैनेजर की सैलरीज के साथ, तो they will try their best कि जी वो ही फिगर आ जाए ताकि उनको बोनस मिल जाए, और बहुत टाइम लगाते हैं उसको बनाने के लिए किसी ना किसी तरीके से। मैं पर्सनली भी जानता हूँ कुछ लोगों को जो मैनेजिंग लेवल पर काम कर रहे हैं और कहते हैं यार बोनस नहीं मिलेगा अगर ये फिगरें सही नहीं हुई, तो आप कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से फिगर जो है आ जाए। और कैसे करते हैं, मसलन देखें, आप ऐसे ही एक अपने कस्टमर से रिक्वेस्ट करते हैं कि जी आप हमें एक ऑर्डर प्लेस कर दें, वो ऑर्डर प्लेस कर देता है, आप सेल्स जनरेट कर देते हैं, आपने सेल्स रिकॉर्ड कर दी, रिसीवेबल रिकॉर्ड कर दिया, तो आपकी करंट रेशियो बेहतर हो गई, आपका प्रॉफिट बेहतर हो गया। This is how they play actually. अगर विद इन द मैनेजर में लेवल पर मैं बात कर रहा हूँ कि अगर उनको बोनस मिलना है तो वो बोनस क्रिएट करने के लिए इस तरह से कर लेते। अच्छा, some of the situations pressure includes sudden decrease in revenue or market share. A, sing, uh, a single company or an entire industry can experience these decreases. ये होता है नॉर्मली कि बिजनेस सीजन किसी वजह से सर्कमस्टांसिस में चेंज आती है तो आपके बिजनेस में इम्पैक्ट आता है, तो लोग उस इम्पैक्ट को ना दिखाने की कोशिश करते हैं, हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए, अगर आप सारी इंडस्ट्री में एक डिप्रेशन आया है, स्लम आया है, तो देयर इज़ नथिंग रॉन्ग कि आपकी आपकी बैलेंस शीट जो है वो भी उसको एक्सेप्ट करे, दिखाए। अनरियलिस्टिक बजट प्रेशर्स, ये भी एक है कि बजट में हमने ये दिखाया है तो हमारा रिजल्ट ऐसे ही आना चाहिए, नॉट नेसेसरली। कोई बजट एस्टीमेट है, आपने एक्चुअल देना है, तो आप एक्चुअल बजट के साथ बनाने की कोशिश ना करें। बजट अपनी जगह ठीक है, लेकिन आप ये देखें कि ये आपने देखिए अंडर ओवर रन ज़रूर होता है, ये कभी नहीं होता कि जो बजट किया एग्जैक्टली वही आए। आपके बजट से ज़्यादा भी हो सकता है अगर आपने अच्छा काम किया है, और बजट से नीचे भी जा सकता है। दोनों सूरतों में एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। जो भी वेरिएंस है उसकी एक्सप्लेनेशन दे दें, बात ख़त्म हो जाती है। लेकिन नहीं, हमने बजट के मुताबिक ही रिपोर्ट देनी है, तो विच इज़ रॉन्ग. फिर है financial pressure resulting from bonus plan, ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है कि ये भी है कि लोग अपना बोनस को ठीक करने के लिए फिगरों को ऊपर नीचे कर लेते हैं। Frequently this opportunity arises from lack of vigilance by the board of directors. अगर ये फ्रॉड्स होते हैं तो मैं समझता हूँ सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स। अगर वो विजिलेंट नहीं है तो देन ऑब्वियसली लोग मिसयूज़ करते हैं चीज़ों को। The situation can occur when the board is dominating by internal management, यानी इंटरनल मैनेजमेंट जो है ना वही बोर्ड को चला देती है, को चक्कर दे देती है और फिगरों को ऊपर नीचे करवा देती है। वीक और नॉन एग्जिस्टेंट इंटरनल कंट्रोल, या वीक है या है ही नहीं सीरियस। हालांकि इंटरनल कंट्रोल मस्ट है, इंटरनल ऑडिट मस्ट है, लेकिन अगर वो वीक है तो और भी प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि लोग फिर भी मिसयूज़ कर लेते हैं। When a company revenue system is overloaded as a result of rapid expansion of sales, the acquisition of new division or the entry into a new unfamiliar line of business. ये भी एक बड़ी अच्छी मिसाल मैं पाकिस्तान की बताता हूँ। आपने निराला स्वीट हाउस के बारे में तो सुना ही है ना, खाई भी होगी यकीनन। यकीन माने इतनी मैं उनको बचपन से जानता हूँ, जब वो एक छोटा सा था बिजनेस उनका, इतना बड़ा बिजनेस, मुल्क से बाहर भी बिजनेस, बंद कैसे हो गया? ये वो एक्सपेंशन, डायरी में चले गए, पता नहीं क्या क्या बिजनेस शुरू कर दिए और अल्टीमेटली हुआ क्या कि बंद हो गया। ये एक प्रॉब्लम है कि अननेसेसरली आप एक्सपेंशन में ना जाएं, भाई ग्रेजुअली बढ़ाएं काम को आप, ठीक है, लेकिन अगर आप एब्रप्टली जल्दी जल्दी में करेंगे तो बड़ा मुश्किल हो जाए। फिर है unusual complex transaction including the consolidation of two companies and the closing of a specific operation. ये भी एक है, ये जो कंसोलिडेशन का सेटअप है ना, जिसमें बहुत सारी कंपनियां, एक कंपनी बड़ी है और उसको बाई आउट कर लेती हैं और फिर उसकी फिगरों को आगे ऊपर नीचे, that's a long way to go. मैंने डिस्कस किया है आप लोगों के साथ कि कंसोलिडेशन में कितनी प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन ये भी है कि आप देखिए ना, एक है, एक है वर्टिकल इंटीग्रेशन। वर्टिकल में ये है कि आप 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 फ़र्ज़ करें ऊपर से नीचे तक जा रहे हैं या नीचे से ऊपर तक जा रहे हैं, तो ये जो है यानी बढ़ा बढ़ाते चले जाएं। मसलन अगर आप स्पिनिंग में है, स्पिनिंग में है तो आप वीविंग में चले जाएं, वीविंग से आप फैब्रिक्स बनाने में चले जाएं, फैब्रिक्स बनाने से आप कपड़ा बनाने में चले जाएं, वो वियर कपड़े बनाने में चले, ये सारे इंटीग्रेशन अगेन देखना पड़ेगा कि ये फिजिबल है भी कि नहीं है। लेकिन अगर आप वीविंग में हैं या स्पिनिंग में है तो आपका एक्सपीरियंस मेनली स्प्रिंग स्पिनिंग का है, धागा बनाने का है, कब कपड़ा बनाने का नहीं है। तो आप एकदम से ऐसे नॉर्मली बड़े अच्छे ग्रुप भी है, मैं ये नहीं कहता सारे ऐसे होते हैं, लेकिन ये भी हो जाता है कि इन that case आप मार खा जाते हैं। चौथा अकाउंटिंग एस्टिमेट्स। ये जो प्रोविजन अकाउंटिंग की है ना एस्टिमेट्स के बाद, साल के एंड पर हम ये एस्टिमेट्स करते हैं। मसलन डेप्रिसिएशन की बात ही कर लें, तो भाई डेप्रिसिएशन चार्ज तो करते हैं ना, एक एसेट यूज़ हुआ है तो उसकी डेप्रिसिएशन तो चार्ज होगी, कोई भी मेथड आप यूज़ करें डजेंट मैटर। लेकिन लोग क्या करते हैं कि इस मेथड को चेंज कर लेते हैं कि अगर हम स्ट्रेट लाइन पे जा रहे हैं तो रिड्यूसिंग मेथड पे चले जाते हैं, तो ये भी एक इश्यू है। और फिर ये कि अब इसमें वो जिसको हम कहते हैं फेयर वैल्यू की एडजस्टमेंट्स और दूसरे तो तीसरे सारी एडजस्टमेंट डाल देते हैं। ये भी एक गलत तरीक़ाकार है, इस तरह से नहीं करना चाहिए कि आप अननेसेसरली एडजस्टमेंट ऐसी मत डालें जिसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। अब देखिए डिफर टैक्स का भी एक कॉन्सेप्ट है इसमें आता है, और लीजिंग ये वो सारा कुछ। अब देखिए ना लीजिंग है फ़र्ज़ करें तो लॉ कहता है कि अगर लीज्ड एसेट है, स्टैंडर्ड कहता है कि लीज्ड एसेट्स आपने लिया हुआ है, भले ही वो ऑपरेटिंग लीज है, आपने अपनी बैलेंस शीट में उसको एसेट में दिखाना है और उसके अगेंस्ट लाइबिलिटी भी दिखानी है। हम क्या करते हैं, ना एसेट दिखाते हैं ना लाइबिलिटी दिखाते हैं, कहते हैं जी हम तो रेंटल पर हैं, रेंटल प्रॉफिट को चार्ज कर रहे हैं, बस दैट्स ऑल। हालांकि रिक्वायरमेंट है कि उस एसेट को आप एज ए एसेट भी दिखाएं और अपनी लाइबिलिटी में भी शो करें। तो ये जो चीज़ें हैं ये मैनेजमेंट में एस्टिमेट से इस तरीके से हम एडजस्ट कर रहे होते हैं। इसमें एक चीज़ और भी है जिसको हम कहते हैं कंटिंजेंट लायबिलिटी। कंटिंजेंट लायबिलिटीज़ को बैलेंस शीट में हम दिखाते नहीं हैं कि भाई एक लायबिलिटी है जिसके बारे में अभी डिसाइड नहीं हुआ कि हमें पे करना है या कि नहीं करना। मसलन किसी ने, किसी वर्कर्स ने ही आपको लेट से कोई आ, क्या हुआ है, केस किया हुआ है कि जी मुझे अनलॉफुली इन्होंने डिसमिस किया है, तो वो एक कोर्ट में पेंडिंग केस है, उसके डिसीजन के बारे में हमें नहीं पता है। लेकिन आप ये देखें कि अगर आप समझते हैं कि हम हार जाएंगे तो भाई उसकी प्रोविजन डाल दें। तो हम क्या करते हैं, हम हाइड करते हैं। इसकी भी रिक्वायरमेंट है कि अगर कंटिंजेंट है कोई तो आपने उसको मेंशन करना है, दिखाना है, नोट्स में दें। अगर लाइबिलिटी नहीं क्रिएट करना चाहते तो कम से कम नोट्स में तो बताएं कि जी हमारे पास ये कंटिजेंसी में एक चीज़ प्रॉब्लम। इसी तरह वारंटीज़ है, लॉ सूट्स हैं, ये वारंटीज़ में आपने कोई चीज़ बेची हुई है तो आप इमीडिएटली सारा प्रॉफिट नहीं ले सकते। लेकिन ना तीन साल की वारंटी है तो जो चीज़ आज आप बेच रहे हैं तो सारे का सारा रेवेन्यू जो है वो तीन साल, वो एक साल में नहीं ले सकते, उसका कुछ पोर्शन आपको पेंडिंग करना पड़ेगा, डेफर्ड रेवेन्यू करना पड़ेगा, इसलिए कि वो आपका कम अभी वारंटी में चीज़ चल रही है। इनइफेक्टिव इंटरनल ऑडिट स्टाफ, ये भी एक और है। इंटरनल ऑडिट स्टाफ जो है अगर वो भी सही काम नहीं कर रहा है तो भी जो प्रॉब्लम्स आ जाती है। देखिए हालांकि यहाँ जो लोग होने चाहिए इंटरनल स्टाफ ऑडिट में, वो एक्सपर्ट होने चाहिए, उनको कंपनी की नीटी ग्रिटी का पता होना चाहिए, उनको सारी डिटेल उनके ऑपरेशन का पता होना चाहिए, और जब वो चीज़ उनके पास आ रही है तो वो सब तरफ से उसको देख लें कि भाई ये ठीक है, अगर ठीक है तो उसको अप्रूव करें, अगर ठीक नहीं तो अप्रूव ना करें। यूजुअली होता यही है कि कोई भी बिल आता है ना तो वो internal control, internal audit department को जाता है ज़रूर है। अब वहाँ पर देखेंगे अगर लोग सीरियसली नहीं ले रहे हैं तो भी प्रॉब्लम आ जाती है, या तो इनएडिक्वेट हैं, साइज़ प्रॉपर नहीं या ट्रेंड नहीं है। A weak corporate ethical climate contribute to this situation. Simple सी बात है, अगर एक एथिकल कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर ऐसा है कि उसमें एथिकली चीज़ों को नहीं देखा जा रहा तो भी ये फ्रॉड्स के चांसेस बढ़ जाते हैं।
Opportunities for the fraudulent financial reporting also increases dramatically when the accounting principles followed in reporting transactions are non-existing, evolving or subject to varying interpretation. Interpretation की बात है ना, मैं किसी और तरीके से करता हूँ, कोई किसी और तरीके से कर सकता है। तो जब ये चीज़ें होंगी तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं पर ये फ्रॉडुलेंटली रिपोर्टिंग हो जाती है, होती है। और ये करते हैं, मैं हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकता कि सारे करते हैं, लेकिन मेजोरिटी में ये चलता है कि towards the end of the day वो बैठ कर देखते हैं कि जी हमें रिपोर्ट कैसी बनानी चाहिए। भाई जो रिजल्ट्स हैं उसके मुताबिक बनाएं, कोई उसमें इधर उधर की बात ना करें, कोई ऊपर नीचे ना करें, क्योंकि एंड ऑफ द डे वो बात, देखिए कोई भी अकाउंटिंग में एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता दूं, आज आप कोई गलती करते हैं, sooner or later it will come to your notice, आएगी वापस, डेफिनेटली वापस फीडबैक। मैंने आपको बता दूं, मैंने दो कंपनियों को देखा है जिनमें मैंने पर्सनली इन्वॉल्व था, कि मैंने उनको बताया कि आज आप ये कर रहे हैं, इसके रिपरकशन ये होंगे। और दोनों कंपनीज के बारे में, group of companies I am talking about, मैंने एज ए ग्रुप अकाउंटेंट था, तो उसमें दोनों कंपनियों को, एक जो थी वो तो छः सात साल के बाद और एक जो थी वो चार साल के बाद ही अल्टीमेटली क्या हुआ है, उनको वाइंड अप करना पड़ गया और लीगल केसेस अभी तक चल रहे हैं। तो ये जो प्रॉब्लम है ना कि कभी भी गलती करोगे तो वो फिर प्रॉब्लम्स तो आएगी, इसलिए फ्रॉडुलेंट रिपोर्टिंग से अवॉइड करना ही चाहिए। Thank you very much.